है। मेटल शेयर आज लीड कर रहे हैं, कमोडिटीज में एक्शन भरपूर है, क्यों है, हुआ क्या है कमोडिटी बाजार में, ये बताने के लिए नेहा हमारे साथ जुड़ रही है इस वक्त। नेहा बताइए, क्या बात है, रौनक लौटी है फिर से?
हाँ सर, बिल्कुल रौनक लौटती हुई देखिए, हरियाली लौटती हुई देखिए। और सर सबसे नोटिसेबल फैक्टर ये है कि पहले होता था कि किसी हफ्ते मेटल कॉम्प्लेक्स चल गया, किसी हफ्ते एनर्जी चल गया, एग्रीकल्चर। ये पहला हफ्ता महीनों बाद आया है कि सब कुछ चल रहा है।
सब कुछ, वाह,
आप कोई भी कॉम्प्लेक्स उठाकर देख लीजिए, हरे निशान में वीकली परफॉर्मेंस पॉजिटिव टेरिटरी में यहां दिखाई दे रहा है।
क्या बात है।
अब कारण आ, कुछ के कॉमन है और कुछ के अपने इंडिविजुअल कारण है। आ, अगर सोने चांदी की या इनफैक्ट पूरे मेटल सेक्टर की बात करें, आप मैं देख रही हूं पिछले 15-20 मिनट से मेटल के stocks पे भी बात हो रही है। दरअसल सप्लाई को लेकर तो चिंताएं यहां पर बनी ही हुई हैं। Stock पाइल्स आप देख लीजिए, फिर चाहे वो एलएमई हो या फिर शंघाई मेटल एक्सचेंज हो, डेढ़ साल से लेकर चौदह साल के निचले स्तर पर Stock पाइल्स चली गई हैं। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण फैक्टर है कि एक बार फिर से ईवी की कहानी जो है इलेक्ट्रिक व्हीकल की, वो रिवाइव हो रही है और कुछ बड़े-बड़े नाम, दुनिया के बड़े-बड़े जो कार मेकर्स हैं, वो अब फिर से इसकी बैटरी की मेकिंग के लिए उन्होंने बड़े-बड़े कॉन्ट्रैक्ट्स लेना शुरू किया है। एलजी ह्युंडई बड़े निवेश कर रही है इंडोनेशिया में, जिन्होंने निकल का एक्सपोर्ट बंद कर दिया है, और टेस्ला एक बड़ा नाम है, पांच बिलियन डॉलर वर्थ के कॉन्ट्रैक्ट इन्होंने किए हैं। तो मेटल स्पेस वीकली परफॉर्मेंस तगड़ा है, पिछले एक महीने में जबरदस्त स्ट्रेंथ हमने निचले स्तरों से अक्रॉस द बोर्ड आते हुए देखी है। आइए एनर्जी कॉम्प्लेक्स की तरफ, नेचुरल गैस ले लें जो कि दो हफ्ते की ऊंचाई पर है, या फिर कच्चा तेल, यहां पर फिर से स्ट्रेंथ दिखी है कच्चे तेल की। इसी हफ्ते बात करें तो छह साढ़े छह परसेंट का कमबैक इसने दिखाया है। दरअसल इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी ने डिमांड फोरकास्ट यहां पर बढ़ा दिया। सप्लाई की किल्लत तो पहले से थी, लेकिन यहां पर भी डिमांड वाली स्टोरी है, डिमांड रिवाइव होने के संकेत इन्हें दिखाई दे रहे हैं और उसी के दम पर हमने वापस से कच्चे तेल को रिवाइव होते हुए देख रहा है। एग्रीकल्चरल स्पेस में अगर देखा जाए तो यहां पर भी हमने वापस से स्ट्रेंथ लौटते हुए देखी है, फिर चाहे वो खाने के तेल हो, तिलहन हो, अनाज हो, कॉटन, चीनी, सब में हमने देखा है कि मल्टी वीक हाइज पर कारोबार होता हुआ दिखाई दिया है। कॉटन सात हफ्ते की ऊंचाई पर है, चीनी तीन हफ्ते की ऊंचाई पर है। दरअसल फसल के खराब होने को लेकर कुछ खबरें अक्रॉस द ग्लोब निकल कर आ रही है, फिर चाहे वो अमेरिका हो या फिर यूरोपीय यूनियन में बहुत सारी रिपोर्ट पढ़ रही थी जिसमें ये बात सामने निकल कर आ रही है कि जो गर्मी प्रचंड पड़ रही है और जो सूखे की स्थिति है, फसल को कुछ नुकसान हो सकता है। प्लस बहुत सारी कमोडिटीज हैं जो कच्चे तेल से अपना क्यों लेती हैं, क्योंकि वो बतौर ऑल्टरनेटिव फ्यूल की तरह काम करती हैं। तो कच्चे तेल में जो स्ट्रेंथ आई है उसका भी फायदा मिला है। सबसे बड़ा फैक्टर यहां पर डॉलर इंडेक्स है, उसकी उसमें हमने जो गिरावट आते हुए देखी है, सुस्ती आते हुए देखी है, इससे कमोडिटी स्पेस में अच्छी खासी स्ट्रेंथ लौटी है। बड़े पैमाने पर शॉर्ट कवरिंग होते हुए देखिए और बहुत सारे कमोडिटी फंड्स हैं जो वापस एग्रीकल्चर स्पेस में कुछ फ्रेश खरीदारी करने के लिए उतरे हैं। तो ये तमाम फैक्टर्स हैं जिसके कारण हम पूरे कमोडिटी बाजार में हरियाली देख रहे हैं।
बिल्कुल, तो पूरे कमोडिटी बाजार में हरियाली आई हुई है और उसका इम्पैक्ट भी आप देख रहे हैं। आज सारे मेटल काउंटर्स स्पेशली यहाँ पर करिए फोकस। अब बाजार में लीडरशिप यही संभाल रहे हैं। In fact oil and gas से जुड़े काउंटर्स भी अब आपको खरीदारी दिखा रहे हैं। शुक्रिया नेहा हमारे साथ जुड़ने के लिए और नजर।